दोस्तों Windows 10 OFFICIALLY यहाँ पे खत्म हो चुका है, यानी कि Microsoft ने Windows 10 का जो ऑफिशियल सपोर्ट है वो खत्म कर दिया और 14 अक्टूबर 2025 को आखिरी इससे सिक्योरिटी update देखने को मिला। और इसका मतलब क्या रहता है यार, Windows 10 को अगर आप अभी यूज करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, लेकिन उसके अंदर अगर आप कोई update एक्सपेक्ट कर रहे हो, कोई प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाए, कोई सिक्योरिटी का update मिल जाए, ये चीज अब आप नहीं कर पाओगे। और एक खास बात ध्यान में आती है, आज से 10 साल पहले Windows 10 आया था, काफी सारे लोगों को पसंद आया था और Microsoft ने ऐसा बोला था कि आखिरी वर्जन होगा विंडोज का, लेकिन फिर 2021 में Windows 11 निकाल दिया। और देखा जाए तो आज तक कई सारे कंप्यूटर्स में Windows 10 चल रहा था। इवन बात करें, मैं तो कुछ ऐसे लोगों को भी जानता हूँ यहाँ पर ये लोग विंडोज 7 को भी यूज कर रहे हैं आज के समय में, जैसे कुछ सालों में 20 साल भी होने वाले हैं। क्योंकि देश का जाए तो यहाँ पे बेसिक जितने भी काम होते हैं ना, आपका Windows 7 Windows 10 यहाँ पे कर लेता है। लेकिन हाँ, फिर भी अगर आपको नए फीचर्स, नई चीजों का अगर एक्सपीरियंस करना है, नई चीजें देखनी है, तो हाँ वहां पे विंडोज के जो फ्यूचर वर्जन होंगे काफी ज्यादा हेल्प करेंगे। हालांकि एक छोटी सी बात यह कि यहाँ पे विंडोज के अंदर जो Extended Security Update को भी प्रॉमिस किया गया है, जो कि आपको देखने को मिलेंगे Windows 10 के Pro वर्जन, Enterprise और Education वाले के अंदर, यानी कि Home एडिशन में चीज नहीं आएगी, बाकी जगह आपको देखने को मिलेगा। लेकिन इससे एक बात छोटी समझ में आ गई कि Windows 10 का सपोर्ट खत्म हो गया और Microsoft वाले फिर से Windows 11 की बात करें तो शायद फ्यूचर में हमें विंडोज 12 के दर्शन शायद बहुत ही जल्दी हो सकते हैं। मेरे को ऐसा लगता है कि 2026 के एंड तक Microsoft इसके बारे में बात करने लगा और शायद 2027 में से OFFICIALLY सभी के लिए यहाँ पर लिया। देखो बेसिकली विंडोज में ये रहता है कि एकदम से update नहीं आता, पहले बीटा वर्जन आते हैं, डेवलपर प्रीव्यू आता है और उसको यहाँ पे यूज किया जाता है। उसके बाद इस चीज को यहाँ पे आगे चल के बताया जाता है कि ऑफिशियल update हम लोग लाएंगे इस दिन। धीरे धीरे फिर update आता है। हालांकि देखने वाली बात हो कि नए जो वर्जन आते हैं विंडोज के अंदर क्या रहता है। बाय the way, क्या आप लोग अभी भी Windows 10 यूज कर रहे हो या Windows 11 के ऊपर मूव ऑन कर चुके हैं? ये बात नीचे आप कमेंट में बता सकते हैं। चलिए इसी के साथ ही कुछ और इंटरेस्टिंग चीजों के बारे में बात करते हैं। विंडोज के बाद एक और सबसे पॉपुलर operating system है वो है मैक ओएस। और मैक ओएस के अंदर यहाँ पे एप्पल वाले अपनी M5 चिप को बहुत ही जल्दी अनाउंस कर सकते हैं, जिसके अंदर जो M5 चिप होगी उसके साथ ये लोग अपने आईपैड Pro को अनाउंस करेंगे और हो सकता है जो बेस मैकबुक होता है उसको यहाँ पे अनाउंस कर दे जिसके अंदर M5 चिप आपको देखने को मिले। हालांकि जो M5 चिप के अंदर जो Pro वर्जन होगा, जैसे M5 Pro, M5 Max आती है, इसके जो मैकबुक होंगे आपको अगले साल ही देखने को मिले, जो कि ऑलरेडी एप्पल ने सबको टीज करना यहाँ पे शुरू कर दिया है। लेकिन अब देखने वाली बात है कि परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट तो आते हैं, लेकिन हार्डवेयर अभी भी इनका ऐसा है और रूमर्स ऐसा कह रहे हैं कि एप्पल तो सिर्फ इसे मिड साइकिल रिफ्रेश कर रहा है कि जिसमें चिप चेंज कर रहा है। इसके बाद फ्यूचर में एप्पल के प्लान्स ऐसे जहां पे ओलेड डिस्प्ले जो अभी मैकबुक में अभी तक आता नहीं वो लेकर आए और फाइनली शायद हमें टच स्क्रीन भी देखने को मिल जाए, लेकिन उसके लिए शायद हमें और थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। इस साल तो नहीं आने वाली, अगले साल का भी मुश्किल है। शायद उसके अगले साल हमें M6 चिप के साथ जो पूरा रिफ्रेश आएगा वहां पे देखने को मिले, जिसमें डिजाइन और फॉर्म फैक्टर चेंज किया जाए, वो एक अच्छी चीज होगी। हालांकि एक बात बता देता हूं कि एप्पल सिलिकॉन के आने के बाद एप्पल की जो मैकबुक वाली कहानी होती है बहुत ही ज्यादा बदली है। परफॉर्मेंस के अंदर काफी अच्छे बेंचमार्क सेट करे और उसने बैटरी लाइफ भी बहुत अच्छी प्रॉमिस करी है, जिसका इंपैक्ट इतना बड़ा पड़ा कि Microsoft को खुद विंडोज का special ARM powered version निकालना पड़ा, क्वालकॉम ने स्नैपड्रैगन एक्स एलीट जैसी चिप को अनाउंस करना पड़ा ताकि वैसी परफॉर्मेंस वैसा सब कुछ इधर भी आए।
इवन इंटेल वालों ने भी पूरी अपना डायरेक्शन को चेंज किया, एएमडी ने चेंज किया। यानी कि पांच साल पहले जो एप्पल ने डिसीजन लिया था ना, उसका जो इंपैक्ट होता है वो आज भी हम देख रहे हो, आने वाले फ्यूचर में इसका इंपैक्ट और ज्यादा बढ़ने वाला है जब एआई का इंटीग्रेशन यहाँ पर होगा, क्योंकि आने वाले समय में एआई का जो काम अभी क्लाउड पे होता है वो आप लैपटॉप के अंदर ही अपनी उसी चिप के अंदर कर पाओगे। देखते हैं वहां पे किस तरीके से काम रहता है। इसके साथ अगली एक न्यूज़ है कि सैमसंग वाले अपना प्रोजेक्ट मोहन, जो कि उनका एक एक्सटेंडेड रियलिटी हेडसेट या मिक्स्ड रियलिटी हेडसेट कह ले, उसे अनाउंस करने वाली है। देखो सिंपल सी भाषा में ये कि एप्पल अपना विजन Pro निकाला था तो सैमसंग को भी यहाँ पे अपना एक प्रोडक्ट निकालना था, तो सैमसंग ने प्रोजेक्ट मोहन बनाया जिसके अंदर एंड्रॉइड का एक्सआर यूज किया जा रहा है, स्नैपड्रैगन की चिप ये लोग यूज कर रहे हैं। बेसिकली अगर एप्पल विजन Pro आईफोन है तो यहाँ पे सैमसंग का मोहन जो रहेगा सैमसंग गैलेक्सी फोन्स रहेंगे, बिल्कुल वैसे ही करने की कोशिश की गई है। सिमिलर चीज कुछ समय पहले वीवो ने अपने विजन के साथ करी थी यहाँ पे चाइना के अंदर, जहाँ पे उसने अपना विजन डिस्कवरी हेडसेट दिखाया था। लेकिन एक छोटी सी बात है, आज के समय जो वर्चुअल रियलिटी हेडसेट का कंसेप्ट है बिल्कुल खत्म हो चुका है। देखो सिंपल सी बात है कि बहुत ज्यादा बल्कि होते हैं, कंटेंट कम होता है, ज्यादातर लोग इनसे पहली बार ही पहनते हैं, वाव फैक्टर लेते हैं, उसके बाद इसे उतार देते हैं। और मैं कई लोगों को जानता हूँ जिन्होंने एप्पल विजन Pro लिया, कुछ समय तक यूज किया और कई महीनों से कुन्ने में पड़ा धूल खा रहा है। ये एक रियलिटी है इन सारे हेडसेट्स की, क्योंकि बहुत ज्यादा बड़े और बल्कि होते हैं। लेकिन इसके कंपैरिजन में जो वेरेबल में जो चीज काफी ज्यादा आगे बढ़ सकती है वो हो सकते हैं आपके मेटा के रेबन ग्लासेस। जैसे रेबन ग्लासेस अभी जो इंडिया में मिलते हैं वो तो चलो ऑडियो के साथ है, लेकिन रेबन डिस्प्ले भी उन्होंने शोकेस कर दिया है। और इस तरीके के कुछ कॉन्सेप्ट्स अगर यहाँ पर आए तो ये चीज हो सकती है। इवन ये भी सुनने में कि एप्पल वाले अपना विजन Pro टू ला रहे हैं, लेकिन आगे वाले जो इटरेशंस होंगे एप्पल विजन Pro के उनको थोड़ा बैक साइड कर दिया और वो भी अपना ग्लास की जो डेवलपमेंट होती है उसे फास्ट कर दिया है। और इनिशियली उनके जो ग्लासेस है वो प्लान किए जा रहे हैं 2027 में, क्योंकि देखा जाए तो इन सब का इंपैक्ट इतना बड़ा पड़ा कि मेटा ने अपने डिस्प्ले वाले ग्लासेस निकाल दिए तो एप्पल को भी निकाला है, लेकिन एक साल के अंदर मास स्केल के अंदर उन्हें मैन्युफैक्चर नहीं किया जा सकता, इसलिए थोड़ा सा टाइम ये लोग यहाँ पे ले रहे हैं। अगली इंपॉर्टेंट बात यह कि यहाँ पे आज भी जो एआई है वो एप्पल के पास रेडी नहीं है एप्पल इंटेलिजेंस के अंदर, तो मेरे को लग रहा है कि एक साल और लेंगे एप्पल इंटेलिजेंस एआई को सुधारने में। अगर सुधरी इनसे अच्छा बना तो ऑब्वियसली इसके बाद आगे बढ़ेंगे, लेकिन अगर ये चीज अगर आगे नहीं बढ़ी तो हो सकता है ये लोग ओपन एआई के चैट जीपीटी को इंटीग्रेट यहाँ पे करना शुरू करें। देखते हैं आने वाले फ्यूचर में क्या रहता है। काफी इंटरेस्टिंग टाइम्स हैं, क्योंकि आज के समय में हम कुछ ऐसी चीजें देख रहे हैं जहाँ पे हम एआई हो गया, मिक्स्ड रियलिटी हेडसेट्स हो गए, या फिर आपके लैपटॉप कंप्यूटर्स हो गए, वहां पे जो इनोवेशन और जो टेक्नोलॉजी डेवलप हो रही है ना वो काफी एक्साइटिंग है। इसके साथ एक और काफी इंटरेस्टिंग न्यूज है, वो है मेरे की आने वाले समय में शायद आपको twenty four GB RAM, thirty two GB RAM भी कम लगे। हाल ही में यूएफएस 5 भी अनाउंस हुई है जो कि ऑलमोस्ट दुगनी स्पीड देती है यूएफएस 4 से, और हाई परफॉर्मेंस रैम आ रही है और आपके चिपसेट्स भी पहले से ज्यादा पावरफुल हो रहे हैं। लेकिन कभी सोचा आप लोगों ने कि इतनी रैम, इतना फास्ट स्टोरेज, इतना फास्ट चिप आ रही है, इसका आखिर यूज क्या? देखो अगर आप आज से कुछ साल पहले बात करते कि इनका यूज क्या, तो लोग अक्सर बोलते हैं ना कि आप बेंचमार्क चला लो या गेम खेल लो या मल्टीटास्किंग कर लो या ज्यादा से ज्यादा कैमरा के अंदर अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाएगी, सिर्फ यही यूज केस दिखते थे ना। अब मैं बता रहा हूँ आने वाले फ्यूचर में यूज केस क्या होने वाला है। फ्यूचर में हम लोग मूव करने वाले एआई पावर्ड ओएस में, और जो मॉडल्स होंगे वो हम लोकली रन करेंगे एआई के।
सिंपल सी बात है कि एआई एक काफ़ी बड़ा चीज़ रहेगी आने वाले फ्यूचर में, जो हमारे operating system का एक कोर पार्ट रहेगी और एआई इतना लेवल पे ग्रो अप कर चुका होगा जो कि आपको मोबाइल फ़ोन के अंदर operating system की अंदर जो ऐप्स होती है उनकी ज़रूरत भी ना पड़े, यानी कि कई सारी ऐप्स का काम एआई खुद कर सकता है। ये चीज़ एआई एजेंट्स के थ्रू ओपन एआई के चैट जीपीटी ने दिखाई, जिसके अंदर आप अगर पेमेंट करना चाहते हैं यूपीआई के थ्रू वो भी पॉसिबल हो सकता है। यहाँ तक कि अगर आपको कुछ ऑर्डर करना है सामान वो आप कर सकते हैं, फ्लाइट टिकट भी बुक कर सकते हैं। इस तरीके के बेसिक कंसेप्ट और ज्यादा एडवांस होंगे, मोबाइल फोन के अंदर ही चलेगा और हम एजेंटिक एआई को फाइनली एक्शन में देखेंगे। और हाँ, अगर इस चीज को लोकली रन करना है, आपके डेटा को सिक्योर करना है, प्राइवेट करना है, तो अच्छा हार्डवेयर होना जरूरी है और यही चीज होने वाली है। आने वाले पांच साल इसी में डेवलपमेंट होगा और मोबाइल फोन के फॉर्म फैक्टर में कोई चेंज नहीं होने वाला, लेकिन मोबाइल फोन के अंदर जो चिप्स डलती है, जो हार्डवेयर डल रहा है उसके अंदर बदलाव होगा और जो सॉफ्टवेयर होता है, जो एआई होते है उसके अंदर बदलाव होगा। और यही जो चीज कंपनी सबसे पहले करके ले आएगी वही मार्केट में आने वाली जनरेशन में लीडर बनेगी। अगर कोई भी कंपनी इंक्लूडिंग एप्पल इस टेक्नोलॉजी को अडेप्ट नहीं कर पाती जल्दी से जल्दी और लोगों को अच्छा एक्सपीरियंस नहीं दे पाती है, मार्क माय वर्ड्स वो कंपनी मार्केट से आउट हो जाएगी। क्योंकि अब हम वही एक एरा देख रहे हैं जो आज से 20 साल पहले हुआ था, जब स्मार्टफोन्स आए थे, जब एप्पल ने अपना आईफोन निकाला था, गूगल का एंड्रॉयड आया था, सैमसंग के गैलेक्सी फोन्स आ रहे थे, नोकिया अपना सिम्बियन लेकर आ रही थी, Microsoft के अंदर विंडोज आ रहा था। उस जमाने के बाद से लेके अब जाके वही चीज रिक्रिएट हो रही है, रेप्लिकेट हो रही है, लेकिन इस बार एआई के टर्म्स में। देखने वाली बात है कि कौन बना रहता है इस रेस के अंदर। इसके बाद एक और काफी इंटरेस्टिंग न्यूज है, वो है क्वालकॉम की तरफ से। क्वालकॉम के सीईओ ने कंफर्म किया कि जो प्री कमर्शियल 6G devices है वो 2028 में आएंगे। और इंडिया में भी मैंने पता किया कि रिसेंटली 6G का डेवलपमेंट क्या हो रहा है। तो हाल ही में बात करें तो 6G के MIMO एंटीनास के प्रोटोटाइप जियो यहाँ पर तैयार कर चुका है। आईआईटी मद्रास में भारत 6G terahertz test bed को भी यूज किया जा रहा है। इंडिया में यहाँ पे आर एन डी में भी काम हो रहा है और इवन यहाँ पे पेटेंट्स की फाइलिंग पर भी प्लान कर रहा है कि इंडिया से भी कुछ पेटेंट्स निकले 6G technology के लिए। क्योंकि इससे पहले हालत हमारी ये थी इंडिया की कि यहाँ पे हम लोग 2G हमारे यहाँ लेट आया, 3G आने में बहुत टाइम लगा और जब हम 3G के मजे ले रहे थे तब दुनिया ऑलरेडी 4G पे आ गई थी। और जब इंडिया में जब हमने 4G अच्छे तरीके से यूज़ करना शुरू किया तब जाके ग्लोबल लेवल पे 5G आ गया। तो यार रेस में हम बहुत ज़्यादा पीछे थे, लेकिन अब देख के लग रहा है कि हम रेस में बराबरी के दर्जे पे आ रहे हैं और जब ग्लोबल लेवल पर रोल आउट होगा तब इंडिया में भी हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं 6G का। अगली चीज़ ये कि 6G का रोल आउट 2028 में तो प्री कमर्शियल डिवाइसेस आ रहे हैं जिन्हें मार्केट में खरीदा नहीं जाएगा, जिन्हें सिर्फ टेस्टिंग के लिए बनाया जाएगा। वो डिवाइसेस अगर 2028 में आ रहे हैं तो समझ के रखिए 2030 से पहले 5G नहीं आने वाला। ये भी मैं बेयर मिनिमम बता रहा हूँ, यानी पाँच साल का इंतजार है। और इन पाँच साल में टेलीकॉम कंपनीज अगर अपने 5G के नेटवर्क को और अच्छे तरीके से स्ट्रॉन्ग करें तो बहुत अच्छी चीज़ है। और उसके बाद दो के बाद अगर हम लोग सिक्स के बारे में बात करें तो बहुत ही अच्छी बात होगी। लेकिन हाँ, ये एक काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पर निकल कर आती है। इसके साथ ही कुछ और चीज़ों के बारे में बात करते हैं, जैसे कि यहाँ पे नथिंग अपना फ़ोन थ्री ए का लाइट वर्जन निकाल सकती है। कहा जा रहा है कि नथिंग की लाइनअप में सबसे सस्ता नथिंग का फ़ोन होगा। रिसेंटली लीक हुआ है, लेकिन इसके बारे में कोई ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है। और मैं एक बात समझ में आ गया, नथिंग ने देखा तो फ़ोन थ्री को महंगे में बेचने की कोशिश करी, वो नहीं बिका। उसके बाद कई सारे लोगों को ऑफर लगाए, कई सारे लोगों ने डिस्काउंट लगाया, कई लोगों ने इसे सस्ते में खरीदा और फ्लिपकार्ट की सेल में भी बिका, कई सारे लोगों के ऑर्डर भी यहाँ पे कैंसिल हो गए। लेकिन ये बात मेरे को लग रहा है नथिंग को बुरी तरीके से समझ में आ गई कि अगर आप अपना फ़ोन सही कीमत पे नहीं निकालोगे तो वो नहीं बिकेगा, और फ़ोन की अगर प्राइसिंग अगर आप सही रखोगे और उसमें प्रोडक्ट के अंदर स्पेसिफिकेशन और क्वालिटी अगर आप दोगे तो आपका प्रोडक्ट चलेगा। ये चीज़ नथिंग यहाँ पे समझिए। और लग रहा है कि नथिंग थ्री ए लाइट को शायद इसीलिए निकाल रहे हैं ताकि शायद बीस हज़ार के सेगमेंट में बहुत अच्छे तरीके से पकड़ सके, यानी कि मार्केट में इनको C M F phone two pro भी चलेगा, थ्री ए लाइट भी चलेगा, या फिर हो सकता है कि सी एम एफ के अंदर आपको मल्टीपल प्रोडक्ट देखने को मिले। देखते हैं यहाँ पर क्या रहता है, लेकिन ये कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ चल रही है यहाँ पे। बाय द वे ये कुछ इंटरेस्टिंग tech news होती है इस हफ्ते की। थैंक यू बने रहने के लिए। मैं आप चलता हूँ अपने नेक्स्ट पॉडकास्ट के अंदर। Good bye.